हेलो दोस्तों टेकने का लामेर यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है आज की इस वीडियो में हम में पास एक कमेंट आया कि भाई कौन सी भी वेहिकल के डोट्स को कैसे रिमू करें और उस वेहिकल को डेमेज भी नहीं होना चाहिए इसे सिखा दो तो वीडियो पसंद आजब आज़ए तो लाइक करें चले अस वीडियो को स्टार्ट करते हैं इसके लिए आपको नीट्रेनर की ज़़रूरत हुः उसका इंस्ट्लेशन का वीडियो आपको काट पर दिख रहा होगा नीट्व ट्रेनर को इंस्टॉल करने के बाद बाद कौंसे वेहिकल को लिजिए तो क्वन्सी वेहिकल को लेने के बाद बाद करने के बाद नीचा आने बाद यहां नीचा आने बाद यहां आपको दिख रहा होगा वेहिकल्स इस पर क्लिक कीजिए इस पर क्लिक करने बाद यहां साइड में आजाईए साइड माने बाद यहां 3 में नीचा है जाइए नीचा आने बाद यहां आपको देख रहोगा vehicle control इस पड़क क्लिक कीजिए इस पड़क करने लिए और अब डोर्स को रिमो गरने के लिए साइड में आ जाइए 3 में आपको दिख रहा होगा 3 में आनेक बाद यहाँ नीचा जाएए नीचा आने बाद यहाँ आपको दिख रहा होगा Damage Door इस पर क्लिक कीजिए यहाँ से आपको यहाँ आपको दिख रहा होगा Enter Number यहाँ से आपको Door का Number Enter करना होगा आप 0 से start कीजिए मैं यहां first 0 टाइप करता हूँ 0 टाइप करने के बाद enter कीजिए तो दोस्ता हम देख सकते हो हमारा driver door remove हो चुका है पैसिंजर door को remove करने के लिए फिर से इस पर क्लिक कीजिए इस पर क्लिक करने के बाद 1 टाइप कीजिए इसके बाद enter कीजिए तो दोस्ता हम देख सकते हो हमारा passenger door भी remove हो चुका है मैं आप यहां 2 टाइप करता हूँ अब 3 अब मैं 4 टाइप करूँगा उसके बाद अब मैं 5 टाइप करूँगा तो दोस्ता हम देख सकते हो हमारी vehicle के dots और trunk और hood सब remove हो चुके हैं इसी तरह सापकों से भी vehicle के dots को और उनके hood और trunk को भी remove कर सकते हो तो दोस्तों यही थर्स वीडियो में अगर आपको वीडियो पसंद लेगा तो लाइक करें शेयर करें और इसी तरह के वीडियो के लिए अमरे श्योटूप चानल को सब्सक्राइब कीजिए थैंक्स पर वाचिंग